नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह और Arnab Goswami को Supreme Court से बड़ी राहत और Congress के लिए बड़ा झटका है। Arnab Goswami के खिलाफ सैकड़ों एफआईआर दर्ज किए गए थे। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़, Maharashtra, राजस्थान, पंजाब, तेलंगाना और जम्मू कश्मीर, जहां-जहां Congress की सरकार है उन राज्यों में ज्यादातर और भी कई राज्यों में Arnab Goswami के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई थी और Supreme Court ने Congress को बड़ा झटका देते हुए उन सारी एफआईआर को रद्द कर दिया है। अब सिर्फ और सिर्फ एक एफआईआर को, नागपुर वाली एफआईआर को उन्होंने छोड़ा है और उसमें भी उन्होंने बड़ी राहत Arnab Goswami को दी है और कहा है कि तीन हफ्ते की अग्रिम जमानत Arnab Goswami ले सकते हैं और ये मामला मुंबई ट्रांसफर किया जाएगा। यानी नागपुर की जो एफआईआर है सिर्फ और सिर्फ वही उसी एफआईआर पर सुनवाई होगी, उसी मामले की सुनवाई होगी और वो मुंबई स्थानांतरित कर दी जाएगी, यानी ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो Supreme Court ने Arnab Goswami को बड़ी राहत दी है और Congress के लिए बड़ा झटका है, क्योंकि Congress के वकील लगातार मांग करते रहे थे कि Arnab Goswami को सुरक्षा ना दी जाए, लेकिन Supreme Court ने इसमें भी बड़ा झटका दिया है Congress को और Congress के वकीलों को, क्योंकि उन्होंने साफ कर दिया है कि रिपब्लिक भारत के चीफ एडिटर Arnab Goswami को सुरक्षा प्रदान की जाए और साथ ही इन लोगों की मांग थी कि Arnab Goswami को बैन किया जाए, उसमें भी Supreme Court ने बड़ा झटका देते हुए कह दिया है कि मीडिया पर प्रतिबंध नहीं लगा सकते और Arnab Goswami को बैन करने की मांग सरासर गलत है और इस पर हम प्रतिबंध नहीं लगा सकते हैं। तो Supreme Court ने बड़ा झटका Congress को दिया है। जितनी भी मांगे थी Congress की उन पर बड़ा झटका है, न मानते हुए Supreme Court ने सुरक्षा प्रदान करने की भी बात कह दी है। तो ये Congress के लिए बड़ा झटका है। जिस तरीके से ये बैन करने की मांग कर रहे थे, अब सुरक्षा प्रदान कर रही है Supreme Court. और वहीं पर इन लोगों का कहना था कि Arnab Goswami को गिरफ्तार किया जाए। सैकड़ों एफआईआर इन्होंने दर्ज किया था, उन सब एफआईआरओ में जो बात कही गई थी वो लगभग समान थी, जिसके बाद Supreme Court ने इस पर ये कहा कि सिर्फ और सिर्फ एक एफआईआर रखी जाएगी, बाकी सारी एफआईआर उन्होंने रद्द कर दी है। तो यहाँ पर Congress पर ही उल्टा मामला आ गया है और अब Arnab Goswami को बड़ी राहत मिली है। तो वहीं आपको बता दें कि Sambit patra ने भी यहाँ पर Congress की चुटकी लेते हुए ट्वीट किया और कहा, कहा कि गए थे अरेस्ट कराने और अब सिक्योरिटी और भी देना पड़ा। इसे कहते हैं लेने के देने। लॉकडाउन के दौरान बच्चों को इस हिंदी मुहावरे का सटीक उदाहरण समझाइए माता पिता। तो जिस तरीके से Congress को यहाँ पर बड़ा झटका लगा है उस पर Sambit patra ने चुटकी ली है और वहीं पर Arnab Goswami की ये बड़ी राहत है और Arnab Goswami ने सामने आकर Supreme Court का आभार जताया, साथ ही उन जनता का भी आभार जताया जो लगातार Arnab Goswami को सपोर्ट कर रहे थे। संत समाज से लेकर आम जनता तक Arnab Goswami को सपोर्ट कर रही थी, क्योंकि पालघर की घटना पर Congress चुप्पी साधे हुई थी और इसी को लेकर Arnab Goswami ने एक डिबेट में, उनका सात बजे का शो रिपब्लिक भारत पे आता है, उसमें उन्होंने सवाल किया था Sonia Gandhi से कि आप इस पर चुप्पी क्यों साधे हुई हैं, क्या आप इटली रिपोर्ट भेजेंगे, जिसको लेकर Congress के नेता बौखला गए थे और साथ ही Sonia Gandhi के कार्यकर्ता, उनकी पार्टी के कार्यकर्ता ने Arnab Goswami पर हमला कर दिया था और उस मामले में लेकर Supreme Court ने सुनवाई की है। और वहीं पर आपको बता दें कि एडिटर गिल्ड ऑफ इंडिया ने भी इसकी कड़ी निंदा की है कि Arnab Goswami पर जो हमला हुआ वो पूरे मीडिया पर एक तरीके से हमला हुआ है और इसकी जांच होनी ही चाहिए। जिस तरीके से Arnab Goswami पर हमला किया गया और वहीं पर Congress उनकी गिरफ्तारी की मांग कर रही थी, तो उल्टे ही Congress को यहाँ पर मुंह की खानी पड़ी है और Congress के लिए बड़ा झटका Supreme Court से है। इसी के चलते आपको बता दें कि कुछ ऐसे जर्नलिस्ट हैं जो लगातार Congress को सपोर्ट करते आ रहे हैं और Congress के ही दलाल उनको कह सकते हैं। अरफा नाम की एक जर्नलिस्ट है, उन्होंने ट्वीट किया था और कहा था कि सत्तारूढ़ दल के नेता एक पत्रकार के लिए अदालत के आदेश पर जश्न मना रहे हैं, ये रिश्ता क्या कहलाता है। तो जिस तरीके से अर्णब ने सच बोला था उसका साथ देने के बजाय एक पत्रकार होने के नाते उन्होंने एक पार्टी का साथ यहाँ पर दिया है और Congress के तरफ से उन्होंने एक तरीके से ट्वीट किया, जिस पर BJP ने चुटकी ली और कहा कि आप लोग उमर खालिद, शरजील इमाम, बुरहानी वानी और अफजल गुरु पर जश्न मना रहे हैं, हम फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की जीत पर जश्न मना रहे हैं, सोच सोच नियत नियत की बात है आपा। तो जिस तरीके से यहाँ पर Sambit patra ने इनको बेनकाब कर दिया है कि जिस तरीके से आप आतंकवादियों के समर्थन में रहते हैं और उनके जीतने पर जश्न मनाते हैं, यहाँ पर फ्रीडम ऑफ प्रेस और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की जीत हुई है, जिसके बाद हम जश्न मना रहे हैं। BJP ने इस पर ट्वीट किया था और आभार भी जताया था कि जिस तरीके से आज प्रेस की आज़ादी के लिए Supreme Court ने इतनी बड़ी राहत दी है, ये सराहनीय है। और वहीं पर Arnab Goswami ने भी इस बारे में कहा कि Supreme Court ने आज ये साबित कर दिया है कि देश में मीडिया को स्वतंत्रता है बोलने की और साथ ही ये मामला अभी कोर्ट में चलेगा और इसी मामले में Supreme Court ने यहाँ तक कह दिया है कि तीन हफ्ते की अग्रिम जमानत Arnab Goswami ले सकते हैं, लेकिन वहीं Congress के लिए ये बहुत बड़ी हार है क्योंकि इससे पहले इन्होंने सैकड़ों एफआईआर दर्ज करा दिए थे अलग अलग राज्यों में और एक तरीके से Arnab Goswami को डराया जा रहा था, एक तरीके से उन पर हमला भी किया गया था। ये पूरे मीडिया के लिए था कि अगर मीडिया कोई भी किसी के खिलाफ या आवाज़ उठाता है जो पालघर में हुआ, अगर सच दिखाता है तो उसको ऐसे ही दबाने की कोशिश की जाएगी। इन्होंने पहले भी इमरजेंसी लगाकर मीडिया की आवाज़ रोकी थी और आज भी वही कर रहे हैं। इससे पहले आपको बता दें कि अनुपम खेर ने कहा था कि अब देश बदल चुका है, अब ये सब नहीं चलेगा, तो उन्होंने भी इसकी ही बात कही थी। वहीं पर आशा भोसले जैसे बड़े बड़े टीवी कलाकार से लेकर बॉलीवुड के सितारों ने समर्थन किया था और वहीं पर कुछ ऐसे लोग हैं जो इस चीज़ का समर्थन नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो टुकड़े टुकड़े गैंग का ही सॉरी क्योंकि वो टुकड़े टुकड़े गैंग और जो सो कॉल्ड सेकुलर हैं उन्हीं की अभिव्यक्ति की आज़ादी की बात करते हैं, लेकिन अगर कोई सच दिखाता है तो उनका समर्थन नहीं करते हैं। लेकिन देश की जनता जो है वो लगातार अर्णब को सपोर्ट करती आई है और अब इसीलिए Arnab Goswami ने उनका आभार जताया है। और यही आपको बता दें कि ये पूरा मामला क्या है। 16 अप्रैल को पालघर में एक घटना हुई थी जिस पर Congress ने चुप्पी साधी हुई थी और Sonia Gandhi ने भी इस पर कोई टिप्पणी नहीं की थी, जिसके बाद Arnab Goswami ने एक पत्रकार होने के नाते, एक वरिष्ठ पत्रकार होने के नाते उन्होंने Sonia Gandhi से सवाल किया था। हालांकि डिबेट में उन्होंने और लोगों से भी सवाल किए थे, Maharashtra सरकार से भी सवाल किया गया था, साथ में उन्होंने Maharashtra की पुलिस पर भी सवाल खड़े किए थे, क्योंकि जिस तरीके से वहां पर हमला हुआ और पीट पीट कर संतों की हत्या कर दी गई और वहां पर 15 से 16 पुलिस वाले भी मौजूद थे और उस मौजूदगी में उनकी हत्या कर दी गई और वहां पर सवाल उठता था, जिसके बाद Arnab Goswami ने ये सवाल उठाया और मीडिया में ये बात उठाई और उनकी आवाज बनकर सामने आए, जिसके बाद उनकी आवाज दबाने के लिए उन पर हमला किया गया और साथ ही सैकड़ों एफआईआर दर्ज करे गए, उनको डराने की कोशिश की गई। तो Congress के नेताओं ने लगातार उनको गाने और डराने की कोशिश की है, यहाँ तक कि सोशल मीडिया पर भी अर्णब को अरेस्ट करने की मांग की गई थी और साथ ही एफआईआर भी दर्ज की गई थी। लेकिन अब अर्णब को अरेस्ट करने की जो मांग थी उनकी, उस पर उनको बड़ा झटका लगा है। जैसे कि हमने आपको बताया कि Supreme Court ने साफ मना कर दिया है कि गिरफ्तारी नहीं हो सकती है और तीन हफ्ते तक वो अग्रिम जमानत भी ले सकते हैं। और वहीं पर जो सैकड़ों एफआईआर थी, सारी एफआईआर को रद्द कर दिया गया है और अर्णब पर प्रतिबंध लगाने की मांग को भी Supreme Court ने खारिज कर दिया और कहा कि मीडिया पर प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता है। अगर मीडिया पर प्रतिबंध लगाएंगे तो ये फ्रीडम ऑफ प्रेस की, ये लोकतंत्र के चौथे स्तंभ के लिए खतरा होगा। जिसके बाद Supreme Court ने अब Congress को बड़ा झटका देते हुए यहाँ पर Arnab Goswami को बड़ी राहत दी है। तो लगातार अर्णब की गिरफ्तारी की मांग उठती रही है, लेकिन अब Supreme Court ने साफ कर दिया है कि Arnab Goswami की गिरफ्तारी नहीं होगी। और इससे पहले आपको बता दें कि Arnab Goswami पर जब हमला हुआ था तो वो कार से ऑफिस से अपने घर जा रहे थे और करीब 12 बजे रात की घटना है जहां पर वो अपनी पत्नी के साथ जा रहे थे और वहां पर दो बाइक सवारों ने उन पर हमला किया था, उनके कार पर लिक्विड फेंके थे और साथ ही उनके शीशे पर वार किया था तीन चार बार, जिसके तहत उन लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया था और वो दोनों ही Congress के कार्यकर्ता थे। तो एक तरीके से Congress ने पहले हमला कराया और कानूनी कार्रवाई से लेकर उन्होंने उन पर शारीरिक हमला भी करवाया, जिसके बाद अब Congress शक के घेरे में हो और पूरे देश इस बात को लेकर आक्रोश में है कि एक मीडिया की आवाज़ दबाई जा रही है और एक पत्रकार की आवाज़ दबाई जा रही है, मीडिया का गला घोटने का काम किया जा रहा है Congress की तरफ से, जिसके बाद अब Congress को Supreme Court की तरफ से भी बड़ा झटका लगा है। और जब Arnab Goswami पर हमला हुआ था उसके बाद BJP के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने भी इसकी कड़ी निंदा की थी और उसके साथ ही सूचना प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने भी हमला की निंदा करते हुए कहा था कि हम वरिष्ठ पत्रकार Arnab Goswami पर हमले की निंदा करते हैं और इस प्रकार किसी भी पत्रकार पर हमले की निंदा करते हैं, ये लोकतंत्र के खिलाफ है, जो लोग वो उतने ही असहिष्णु हो गए हैं, ये अलोकतांत्रिक है। इसके साथ ही आपको बता दें कि Kapil Sibal Congress के बड़े नेता हैं और एक लॉयर हैं जिन्होंने अर्णब के खिलाफ एफआईआर दर्ज की थी। उन्होंने कोर्ट में दलील दी थी कि Arnab Goswami ने सांप्रदायिकता फैलाई है और एक तरीके से आपत्तिजनक भाषा का प्रयोग किया है, जिसके बाद Supreme Court ने इसके जांच के लिए कह दिया है। लेकिन वहीं पर Arnab Goswami के वकील मुकुल ने इस पर यह कहा कि जिस तरीके से एक पत्रकार होने के नाते उन्होंने सवाल खड़े किए थे और वहां पर जितनी भी एफआईआर की गई है वो सारी एक जैसी है, जिसके बाद एक तरीके से Arnab Goswami को परेशान किया जा रहा है, जिसके बाद Supreme Court ने इन सारी एफआईआर को रद्द कर दिया है।